तो अगर आपके पास Redmi A1 Plus Mobile है और आप उसमें App Lock लगाना चाहते हो तो कैसे लगाना है चलिए मैं आपको बताने वारा हूँ तो दोस्तों आपको App Lock लगाने के लिए सबसे पहले अपने Mobile की जिस सेटिंग है उसको Open कर लेना है सेटिंग को Open करने के बाद आपको नीचे की दिरफ आ जाना है तो यहाँ पर देखोगे तो Option मिल जाएगा आपको Apps का तो सिंपली आपको Apps पे क्लिक करना है जब आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर App Lock का Option मिल जाएगा तो उसके बाद इस पे क्लिक करना है अब आपको यहाँ पर इस तरीके से turn on का option मिलेगा तो turn on पर click कर देना है अब यहाँ से आपको अपना एक password create कर लेना जो भी आप रखना चाहते हो password create कर लीजिए फिर से confirm कर दीजिए और उसके पर next कर दीजिए next करने के बाद यहाँ पर not know कर सकते हो अगर आपके पास my account है तो इसको sign in कर लीजिए नहीं तुम्हें not know करना हूँ यहाँ से और फिर से आपको not know पर click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपके सामने उस तरीके से आ जागा तो यहाँ पर आपको use app log पर click कर देना है अब दोस्तों आपके सामने ये वाले apps देखिए कुछ apps जो आपके automatic log करके आ चुके हैं अगर आप इन में से और भी किसी apps को log करना चाते हो तो इनको यहाँ से enable कर दीजिए और जो उपर log है इनको अगर आप unlock करना चाते हो तो इनको disable कर दीजिए disable करने के बाद दोस्तों अब ये apps आपके log हो चुके हैं अभी आपको यहाँ पर ऊपर एक setting का icon मिला है setting पर click करना है जो setting का icon दिया गया है इस पर click करना है आपको और जैसे आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर देखे इस तरीके से आ जाएगा तो यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा lock setting तो आपको lock setting पर click करना है अब यहाँ पर दूसरे वारे options पर क्लिक करना है when device is locked इस पर क्लिक करना है अब दोस्तों आपका app lock जो हो चुका है अभी आप देखोगे तो यहाँ पर आपका chrome अगर जो भी lock था वो lock लगा था आपने वो lock हो चुका है देखें यहाँ पर lock लगा हुआ है तो इस तरीके से आ आप किसी भी apps को lock कर सकते हैं